Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट के registration की डेट आ गई है और जिन कैंडिडेट ने पहले registration किया है उनके रोल नंबर फिल करने की भी डेट आ गई है। तो सबसे पहले हम रोल नंबर फिल करने की डेट देख लेते हैं जिन्होंने कर्नाटका स्टेट में पहले registration कर रखा है। तो ये डेट 5 अगस्त से लेकर के 7 अगस्त 24 सुबह 11 बजे तक है, यानी कि आप 7 अगस्त 2024 तक सुबह 11 बजे तक रोल नंबर फिल कर सकते हैं जिन्होंने पहले registration कर रखा है। और जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उन कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए केईए ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है, उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन ही होगा। जो क्लास जेड के कैंडिडेट हैं उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए केईए ऑफिस बेंगलोर जाना जरूरी है। जो एनआरआई कैंडिडेट हैं उनको भी जरूरी है, लेकिन other state candidate class Y में आते हैं उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑनलाइन ही होगा, उनको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। इसमें उनको वेरिफिकेशन स्लिप डाउनलोड करना होगा और 9 तारीख से 9 अगस्त से लेके 11 अगस्त तक चॉइस फिल करनी होगी। अब उनका एक नोटिफिकेशन अलग से है जिन कैंडिडेट ने अभी तक registration नहीं किया है। तो जिन कैंडिडेट ने अभी तक registration नहीं किया है वो नाइन, सॉरी, सेवन अगस्त से 9 अगस्त तक registration कर सकते हैं रात 12 बजे तक। 7 अगस्त से लेके 9 अगस्त तक रात 12 बजे तक registration कर सकते हैं फ्रेश कैंडिडेट। और जिन्होंने पहले registration कर रखा है उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है। और 9 तारीख से 11 तारीख तक चॉइस फिलिंग सभी कैंडिडेट्स के लिए है। 14 को मॉक अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। 14 से 18 तक दोबारा से आप चॉइस ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, अल्टर चेंज कर सकते हैं। और 21 अगस्त को कर्नाटका स्टेट का first round का रिजल्ट आ जाएगा। medical, डेंटल, ayush और इंजीनियरिंग course के लिए सभी के लिए ये रिजल्ट आ जाएगा। इसमें अभी जो नॉन कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको registration के समय उनकी ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है पीडीएफ फॉर्मेट में और बाकी के फोटो वगैरह, सिग्नेचर वगैरह ये अपलोड करके registration करना है। उनको पेमेंट fees करनी है। Fees इनकी 2500 registration fees है यहाँ पर। अब मैं आपको एक थोड़ा सा इसका और भी बता देता हूँ। टोटल कर्नाटका में 32 कॉलेज हैं, 26 कॉलेजेज ऐसे हैं जिनकी ट्यूशन Fees 11 लाख है और 2 लाख अदर एक्सपेंस होकर के ये 13 लाख पर ईयर की Fees पड़ जाएगी। 6 कॉलेज ऐसे हैं जिनकी ट्यूशन Fees 17 से 21 लाख तक है, सब कुछ मिला के 19 से 23 लाख रुपए पर ईयर का इसमें खर्चा आ जाता है। Cutoff इन 26 कॉलेजों की बात करें तो इस बार 585 मार्क्स रह सकती है और इन 6 कॉलेजों की Cutoff की बात करें तो 470 मार्क्स Cutoff रह सकती है। यहाँ पर एक साल रूरल सर्विस का बॉन्ड है जिसकी कोई पेनल्टी नहीं है, रूरल सर्विस ही कंपलसरी है यहाँ पर। इसके बाद में ये सारे कॉलेजेज हैं वो Rajiv Gandhi university of health sciences Bangalore से एफिलिएटेड हैं।
जो इंडिया की नंबर वन यूनिवर्सिटी है। इसी के कारण यहाँ की टॉप एजुकेशन मिलती है स्टूडेंट को। अब बात करें तमिलनाडु स्टेट की, तो तमिलनाडु स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं। तमिलनाडु स्टेट के registration की लास्ट डेट 8 अगस्त 24 शाम 5 बजे तक है। इनमें दो प्रकार के registration होते हैं। एक तो वो कैंडिडेट जो government कॉलेज के लिए अप्लाई करेंगे, तमिलनाडु स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, वो उनकी जो fees है वो फाइव हंड्रेड रुपीज है। एस सी, एस सी ए और एस टी कैटेगरी को यहाँ कोई fees नहीं लगती है। इसके बाद में मैनेजमेंट कोटा होता है। मैनेजमेंट कोटा में अदर स्टेट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ की जो fees है मैनेजमेंट कोटा की वो वन थाउजेंड रुपीज है। अदर स्टेट कैंडिडेट्स के लिए इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब जो इसमें सिक्योरिटी मनी है वो वन लाख रुपीज डिपॉजिट होती है, first round में ही डिपॉजिट होती है ये security money one lakh rupees management seat के लिए और thirty thousand rupees government seat के लिए जो तमिलनाडु के कैंडिडेट हैं उनके लिए थर्टी थाउजेंड, अदर स्टेट के लिए one lakh rupees security deposit करनी होती है। यहाँ टोटल ट्वेंटी वन private कॉलेजेज हैं जिनकी tuition fees thirteen lakh fifty thousand per year है। सीएमसी वेल्यूर का भी registration इसमें मैनेजमेंट कोटा में होता है। यहाँ अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए ऑल इंडिया के लिए दो seat है और उनकी fees fifty three thousand first year की है। second ईयर में near by thirty thousand, third year final year में थर्टी थाउजेंड के नियर बाई सीएमसी वेल्यूर की fees लगती है। अब जो इसकी Cutoff है वो सेवन हंड्रेड से अबोव ही रहने की पॉसिबिलिटी है क्योंकि यहाँ पर दो ही seat है सीएमसी वेल्यूर में। अब यहाँ तीन स्टेट private medical college हैं जिनकी fees sixteen lakh twenty thousand है पर ईयर की और इन कॉलेजेस की ट्वेंटी वन कॉलेजेस की अगर हम Cutoff की बात करें तो फोर हंड्रेड मार्क्स Cutoff रह सकती है इस साल के लिए। यहाँ पर भी पांच साल का बॉन्ड है तमिलनाडु में और अगर आप सर्विस नहीं करते हैं, पांच साल सर्विस का बॉन्ड है, सर्विस नहीं करते हैं तो पांच लाख रुपए की पेनल्टी है। डिसकंटिन्यू बॉन्ड भी है यहाँ पर, अगर आप बीच में course छोड़ते हैं या लास्ट राउंड के बाद भी आप course छोड़ते हैं तो आपको टेन लाख रुपीज डिपॉजिट करना होगा, तब वहां से एनओसी मिलेगी आपकी। तो ये जानकारी थी कर्नाटका और तमिलनाडु स्टेट के बारे में, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं State quota की, all india quota की, MCC की, ayush वेटनरी की, तो इसके लिए हमारी बुक अवेलेबल है। इसमें फैसिलिटी ये है कि आपको दो हज़ार चौबीस के लिए एक चॉइस लिस्ट दे रखी है, इस प्रकार से आप चॉइस फिल कर सकते हैं और सभी कॉलेजेस की round wise, category wise cut off दे रखी है, फ्लो चार्ट से Counselling प्रोसेस को समझा रखा है। ऐसे ही स्टेट की बुक में सभी स्टेट की ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है यहाँ पर। इसके बाद में ayush और वेटनरी की भी इसमें सारी जानकारी दी गई है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट W W W dot chopra education dot in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। अब बात करते हैं ये अदर स्टेट registration की। तो अदर स्टेट के भी registration अभी जल्दी शुरू होने वाले हैं। जैसे जैसे जिस स्टेट के registration शुरू होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल के साथ में बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि हर एक स्टूडेंट को फायदा मिल सके। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।